नमस्कार दोस्तों, मैं प्यूशक्रवाद स्वागत करता हूँ अपनी यूट्यूब चैनल टेक्स डिसकुशन्स में आज की हमारी वीडियो का जो टॉपिक है वो है यूट्यूब वर्सेस टेक्स जी हाँ यूट्यूब वर्सेस टेक्स जिन लोग ने इसको यूट्यूब वर्सेस टिक टॉक सुना है आज हम बात करने वाले उन यूट्यूब वर्सेस के बारे में जो यूट्यूब से काफी इंकम कमाते हैं और उनके उपर क्या टेक्स इंप्लिकेशन पढ़ती हैं वो भी हम यहाँ समझेंगे क्या बात कर रहे हैं सर यूट्यूब से इंकम मतलब कुछ दुमा खराब करने वाली यूट्यूब से इंकम से इंकम तो आंसर इस जो भी popular यूट्यूब हैं यूट्यूबर्स हैं वह यूट्यूब से इन लैक्स इंकम कमाते हैं बहुत ही huge amount of money उन आपको पता चल जाएगा कि कैसे हम YouTube से income कमा सकते हैं और कैसे उस पर tax implications पढ़े गा So now the concept is कि क्या सच में YouTube से income हो सकती है अब कुछ लोग ये बास सुनने के बाद ये सोच रहे होंगे कि जैसे बच्पन में हमसे कोई पूसता था कि क्या बनोगे बड़े उके तो हम कहते ते doctors बनेंगे इंजीनियर्स बनेंगे चार्टर एकाउंटेट्स बनेंगे हाज अगर आपसे कोई पूझेगा तो यह नंगो तिरा भाई यूट्यूबर बनेगा मेरे को करना है ये मेरे को भी यूट्यूबर बना है तो बन सकते हैं आप, बहुत स्कोब है यूट्यूबर में, यूट्यूब आज की तारिक में बहुत ही popular application है, चाहें आप music के लिए refer करें, चाहें आप entertainment के लिए refer करें, चाहें आप knowledge sharing platform के लिए refer करें, और बहुत ही हद तक इस पर digital marketing भी कराई जाती है YouTube के माध्यम से, तो आएए थोड़ा सा इसको आगे लेके चलते हैं और समझते हैं कि कैसे हम YouTube से income कमा सकते हैं, तो आच्छा मैं एक अपने fact को example देने के लिए एक example लेता हूँ, जैसे हमारे पास कुछ popular YouTubers हैं जो आप देख सकते हैं स्क्रीन पर, हाला कि मैंने इसमें सारे YouTubers कवर नहीं किये हैं, अभी कैरी मिनाटी, कैरी मिनाटी तो YouTube versus TikTok का जो controversial संबाद चला था, उसमें कैरी मिनाटी काफी popular हुए, ठीक है, तो कही न कहीं वैसे हम TikTok के भारे में जादा बात नहीं करने वाले हैं, अगर हम बात करते हैं इस तरह की वीडियो की तो यह entertainment plus revenue sharing वीडियो होती हैं, जिनसे यह जो YouTubers हैं काफी अच्छा पैसा कमा लेते हैं, अगर मैं बीबी की 25 की बात करूँ तो एक वीडियो से वो 2-3 लाफ रुपे तक कमा लेते हैं अराम से, अब यह किस तरीके से income कमाते हैं, यह depend करता है कि कितने जादा subscribers हैं, कितनी जादा audience इनकी वीडियो को देखती हैं, कितने views इनकी वीडियो पर नॉर्मली रहते हैं, उस पेटेपैंट करता है कि किसी वीडियो से कितना कमा सकते हैं, अब आप सोचे हो कि सर आप कुछ भी फैकर रहे हैं, आज तो कुछ भी लंबी लंबी छोड़े रहो, दो से तील लाप रुपे एक वीडियो से कमा लेते हैं, तो answer is yes, यह लोग आराम से इतना एक वीडियो से कमा सकते हैं, कोई इसमें बड़ी बात नहीं हैं, तो जैसा आप इस स्क्रीन पर देख सकते हैं, मैंने कुछ पॉपॉलर यूट्यूबर्स के बारे में लिखा, जिनको नॉर्मली आप लोग शायद कभी न कभी आपने लोगों की वीडियो से देखी होगी, इसमें एक अमित बड़ाना जी भी हैं, जिनके भी अभी रिसेंटली 20 million subscribers हुए हैं, इसी तरीके से बहुत सारे popular YouTubers हैं, जो कि इस तरह से वीडियो उस पर अपने काफी अच्छे उनके subscribers हैं, काफी अच्छे उनके views रहते हैं, जिस पर वह huge amount of money कमा लेते हैं, चरिए, तो अगर हम आगे बढ़ते हैं, तो हम आगे बढ़ते हैं अब, अब है major revenue of YouTubers, तो मैं एक idea दे देता हूँ कि आखिर यह पैसा कमाते कैसे हैं, क्या major revenue रहता है YouTubers का, तो देखें सबसे पहली बात है Google Adsense से यह कमाते हैं, या Google Adsense agreement जो होता है revenue sharing agreement होता है, उससे यह पैसा कमाते हैं, या direct brand integrations या sponsorship services से भी यह पैसा कमाते हैं, अब यह Google Adsense का क्या fund आए, क्या चीज है, देखें, normally आपने YouTube videos देखी होगी, तो जनरली पहले आपने देखा होगा कि एक ad आता है, 30 seconds, 15 seconds YouTube की video पे एक ad आता है, जिसे आप normally 5 seconds के बाद skip कर देते हैं, उसे पूरा नहीं देखते, बट वो जो ad आता है, वो ad, एक YouTuber जब अपनी वीडियो पे उस ad को लगाता है, उस ad को upload करता है अपनी वीडियो के साथ, तो उस case में जो ad से पैसा मिलता है YouTube को, वो YouTube जो है, YouTuber के साथ share करता है, जैसे कि आपने क्या किया, आपने वीडियो अपलोड करी, for example, Carrie Minati ने अपनी वीडियो अपलोड करी, Carrie Minati ने उसमें एक ad डाल दिया, जो already Google AdSense पे available है, जब वो ad अपनी Carrie Minati अपनी वीडियो में डालेंगे, तो जो YouTube है, YouTube है, वो YouTube क्या करेगा? आपको उस ad के बतले कुछ amount of money देगा, तो यह आपकी क्या होगी? इंकम हो जाएगी आपकी, फिर आता है brand integration, आपने कही सारी YouTube वीडियो में देखा होगा, जैसे आशीज चंचलानी जी की वीडियो हैं, या भून भाम की वीडियो हैं, direct advertisement, या फिर कभी कवार यह कुछ apps का, जैसे for example, मैं एक example ले लेता हूँ, जैसे आशीज चंचलानी ने अपनी वीडियो में एक app को promote करने के लिए का कि देखिया, अपने दोस्त को दिखाने के लिए दिखिया, यह MPL app आई है, जिसमें आप घर वाइटेमेटे खेल सकते हो, पैसा भी कमा सकते हो, तो कही न कहीं वीडियो में directly उन्होंने इसको क्या कर दिया, advertise कर दिया, अब promote कर दिया इस product को, तो अब जब वो promote करेंगे इस product को, तो definitely जो advertisement करवा रहा है, वो कुछ न कुछ पैसा जरूर देगा अशिश चिंचलानी जी को, अब basically इसमें क्या होता है, कही न कहीं जो इन यूट्यूबर्स की audience है, जो भी viewers है, जो इन यूट्यूबर्स को देखते हैं, उनकी वीडियो को देखते हैं, यह कहीं न कहीं एक तरह से उनकी asset है, जिसको वो किसी भी जो person है, जिसको advertisement कराना है, वो क्या कहींगे, वो कहींगे कि आप अगर मेरे को अपना advertisement कराने के लिए कोई भी product देते हो, तो मैं इतने particular million लोगों को, जो मेरी वीडियो को देखते हैं, उनको promote करूंगा आपका product, तो it's a digital marketing, it's kind of digital marketing, तो इससे इनको काफी income होती है, plus कई बार इनको direct engagements भी मिलते हैं, कई बार YouTubers को direct engagements मिलते हैं कुछ companies से, उनसे भी इनको income होती है, अब पहले तो मैं देखिए आपको यह पूछना चाहूंगा, कि income तो वो लोग कमा रहे हैं, आपको यह भी समझागे कि हाँ, एक अच्छा amount of money अगर आपके अच्छे subscribers हैं, अच्छे views आपकी वीडियो पर आते हैं, तो एक अच्छा amount of money आप कमा सकते हैं, अगर आप Google Adsense के थुरू कमाते हैं, यानि Google Adsense account में आपको login करना होगा, फिर YouTube आपको पैसा देगा, या फिर आप direct engagements अगर आपको मिलते हैं, वो तभी मिलेंगे जब आपका popular हो जाएगा चैनल, आशीच चंचनानी, बीबी की वाइस, अमित बढ़ाना, इस लेवल पर जब आपको direct engagements मिलेंगे, GST पे करते होंगे, क्या आप बात कर रहे हो sir, GST, मतलब like seriously, क्या ये लोग GST पे करते हैं, नहीं यार, अब ये बात तो हजम होने से रहे, आप तो आप कुछ भी फैक रहे हो, मतलब चलो हमने यहां तक हजम कर लिया था कि ये लोग income कमा लेते हैं, इनको कुछ पैसा मिल जाता यूट्यूब से, बड़ आप seriously ये लोग GST पे करते होंगे, ये लोग सच में return भरते होंगे अपनी YouTube वीडियो के respect में, तो answer is, हाँ, इन पे GST अप्निकेबल होता है, इनने GST पे करना होता है, income है तो GST भी है और income tax भी है, तो जहाँ income है, वहाँ GST और income tax को इंडिया के अंदर रहेगा ही, अब पाताती है कि कैसे GST होगा, क्या रहेगा, इसके लिए हम पहले समझते हैं कि आखिर ये क्या कर क्या रहे हैं, ये किस तरह की service है, ये service है, goods है, क्या कर रहे हैं ये लोग, ठीक है, तो अब मैं आपको एक example देता हूँ, for example, कैरी मिनाटी ने अभी YouTube versus TikTok की वीडियो डाली है, ठीक है, अब जब कैरी मिनाटी अपनी वीडियो डाल रहे हैं, तो उन्होंने YouTube पे डाली है, अब for example, मानलो उन्होंने YouTube पे न डाली होती, और उन्हों अपनी वीडियो को सेल करना होता, तो वो क्या करते हैं, वो वीडियो बनाते, वो उसको CD में लगती है, या लैक्टॉप में भी लग जाते हैं, वो CD में अप्लोड करते हैं, डेली के पालिका बजार, नहरू प्लेस, या मुंबई के कहीं, बाट रहा हैं, वो उसको एक स्टॉल लगाते हैं, वो सब को पेशते, सौर पे में ले लो भाई, सौर पे में ले लो, यूट्यूबर से टिक टॉक रोस्ट बाई, कैरी मनाटी सौर पे में ले लो, और वो इस तरीके से पेशते, तो क्या GST नहीं लगता, तो क्या उसको sale of goods नहीं माना जाता, आंसर इस माना जाता, तो अब वो लोग, अब वो क्या कर रहे हैं, वो हर किसी को तो नहीं जा रहे हैं, उन्होंने क्या क्या, उन्होंने एक common platform YouTube के upload कर दी, और जो viewers हैं, जो users हैं, वो उसको वहां से view करके, अपना entertainment कर सकते हैं, अब मेरा question यह है कि, केरी मिनाटी है, केरी मिनाटी अपनी services को बेच रहा है, क्योंकि goods तो कुछ आया नहीं, हमने तो online video डाउनलोड करी, तो goods तो कुछ आया नहीं, तो हम क्या कर रहे हैं, हम केरी मिनाटी की service अवेल कर रहे हैं, but my question is, कि केरी मिनाटी की service है, वो कौन अवेल कर रहा है, क्या केरी मिनाटी की service आप अवेल कर रहे हो, या केरी मिनाटी की service YouTube अवेल कर रहा है, और आप YouTube की service अवेल कर रहे हो, थोड़ा सोच पारे हो आप में क्या कहना चारो मैं एक और एक्जाम्बल से समझाता हूँ जैसे आप मुवीज देखते हो देखते हो मुवीज तो क्या जो मान लीजे करण जोहर ने कोई मुवी बनाई तो क्या वो घरगर आके सीडी बाट के जाता है सबको ले लो भाई ले ले लो सौरपे में सीडी ये ले लो स्टूडेंट ऑफ दे एर की सीडी ले ले लो सौरपे में ऐसे करता है क्या करण जोहर नहीं करण जोहर मुवी बनाता है उस पे उसका कॉपी राइट है क्योंकि मुवी इस His original content, वो उसका original content है, जिसको उसका copyright है, वो उसका intellectual property right है, जिसके वो exhibition rights किसको transfer कर देता है, PVR को transfer कर देता है, जिसके उपर उसका ओरिजनल राइट है वो उसके IPR राइट्स ट्रांसफर करते था है किसको PVR को साइन कॉलिज को इसी तरीके से यूट्यूबर्स क्या करते है जो कहरी मिनार्टी आशी चंचलानी पीवी किवाई जो भी वीडियो बनाते हैं उसके उपर उनका Original Right यह को जो ऑई-पी आ रहे हैं उनका इंत्य प्रोपर्टी राइट ऑ कोफिशन को इस को यूट्यूब को या प५िशन को यूट्यूब एरहे हैं पर लिज से कॉपिया पर योईक्स को यूट्यूब करते हो थैं कि उसमें लिखा होता है कि जो कॉपिरा कर देता है यह एक तरह की आप सर्विस दे रहे हो किसको यूट्यूब को आप कस्टुमर्स को सर्विस नहीं दे रहे हैं हम क्या यूट्यूब यूट्यूब क्या यूट्यूब क्या यूट्यूब क्या यूट्यूब क्या यूट्यूब क्या यूट्यूब क्या यूट्यू सर्वीस के एक चीज़ाने समझ में आकई कि जो सर्विस कर रहे हैं और सर्विस का नाम क्या है मैं अब मैं आपको यह टे कनना मिनिंग इंसलिए समझों क्योंख्ि सिर्विस जब तक आप यह decide नहीं कर पाओ कि किस पर GST लगेगा या नहीं लगेगा वो GST लगेगा तो कितने rate से लगेगा तो I know थोड़ा सा कुछ लोगों को हजम नहीं हो पारी होगी वाली बात कि GST भी लगता है या GST पे करना पड़ता है बढ़ हां GST पे करना पड़ता है चलिए आगे बढ़ते हैं तो मैंने इसके अंदर क्या लिखा सप्लाई की definition लिखी कि सप्लाई देखिए जब तक सप्लाई नहीं होगा तब तक GST नहीं लगेगा तो सबसे पहले GST लगाने के लिए यह देखना पड़ेगा क्या वो सप्लाई है या वो सप्लाई नहीं है तो मैंने पहले ही आपको बताया है हमारी सर्विस नेचर क्या है Τ्राश्फर ऊफ इंटिल्अल प्रोपटि राइट मैंअपने अपना जो राइट मेरा वीडियो में वेडीयो पर वो में किसको ट्रांसफर करदेता ऊं यूट्यूप करदेता हूं राइट फिर है अब क्योंकि यह goods नहीं है क्योंकि यह goods नहीं है इसलिए मैंने इसको क्या माना services क्योंकि services की definition क्या कहती है service का मतलब है service means anything other than goods जो भी goods के अलावा कोई भी चीज है वो से हम क्या रहा देते हैं service क्या देते हैं राइट चलिए अब पताती है supplier कौन है मैंने आपको बताए supplier कौन है supplier कोन है केरी मिनाटी मतलब यूट्यूबर साथी supplier of service supply क्या है transfer of permanent transfer of IPR या तो temporary transfer कर देते हो आप अपना राइट या permanent transfer कर रहे हो राइट किसके उपर अपने वीडियो के उपर और किसको transfer कर रहे हो यूट्यूब को कर रहे हो ठीक है तो यानि nature of supply क्या है इस अपने ट्रांफर आइप या राइट लोकेशन ऑफ सप्लायर क्या है यूट्यूबर्स जो मैं अगर इंडियन यूट्यूबर्स की बात करूं तो इंडियर इस दी agreement क्या है देखिए अगर मैं Google AdSense की बात करूं तो Google AdSense में जो agreement होता है वो Google Singapore के साथ होता है जो Google AdSense का revenue share agreement होता है जिसमें वो advertisement जो आता है जो आप 5 सेकंड में skip कर देते हो ठीक है तो advertisement हम एड दिखाते हैं वीडियो के अंदर उस एड का agreement होता है वो होता है है Google Singapore के साथ उसके इसमें location of recipient क्या हो गया Singapore क्योंकि हम Singapore की जो Google के entity है उसके साथ agreement कर रहे है कि अगर हम अपनी वीडियो का जो राइट आपको transfer कर रहे हैं अगर उस पे आप अपना एड लगाओगे तो आप मुझे इतना पैसा दोगे अब उसका कुछ revenue sharing agreement होता है जैसे for example based upon the subscribers based upon the views on the videos वो decide करते हैं कि पर advertisement आपको 50% revenue मिल जाएगा या 55% revenue मिल जाएगा मलब जो advertisement करा रहा है वो YouTube को मान लीजे 100 पर देता है तो 50 रुपर उसमें से YouTube आपको दे देगा ठीक है तो इस तरह को कुछ agreement उसके साथ हो जाता है Google Adsense के साथ और वो कहा की entity है वह सिंगपोर के entity नॉर्मली Singapore entity के साथ agreement होता है इस case में जो location of recipient हो क्या हो गया Singapore हो गया ठीक है राइट बिल्कुल सही अब place of supply देखे जब तक place of supply पता नहीं चलेगा तब तक यह पता नहीं चलेगा कि हम उस पर IGST लगाएं क्योंकि हमें यह पता लगाना बहुत जरूर है कि वह इंट्र स्टेट अप्लाई है यह वह इंट्र स्टेट सब्लाई है तो देखे इसके लिए पढ़ेंगे सेक्शन 13 सब्सेक्शन 12 जिसके अंदर क्या कहते हैं जो भी online information या data access और ट्राइवल सर्वेस है तो ऑनलाइन मिलती है वीडियो उसको आप डाउनलोड कर सकते हो ओनलाइन ही वीव कर सकते हो तेक्शन 13 सब्सेक्शन 12 कहता है कि अगर आपके online access of travel service यह जो transfer of IPR rights वाली service है उस case में आपका जो place of supply है वो location of recipient माना जाता है Google access के case में वो क्या हो जाएगा out of India मतलब Singapore अगर आपको को डारेक्ट engagement मिल रही है तो वो आपको agreement देखना पड़ेगा कि हमें direct engagement देखन रहा है हमें directly अपनी वीडियो के अंदर advertisement करने के लिए अगर किसी company ने approach किया वो company कहां किया वो इंडिया किया यह वो बाहर किया अगर बाहर किया तो place of supply out of India अगर वो इंडिया किया तो place of supply in India माना जाएगा जाएगा तो place of supply के बिना तुम यह डिसाइड ही नहीं कर पाएंगे कि उस पर GST लगेगा कौन सा IGST लगेगा या CGST लगेगा या SGST लगेगा राइट तो place of supply अगर आप बात आती है क्योंकि out of India तो मतलब यह एक्सपोर्ट वा गया क्या और यह सर अब तो आप सीरियोसली ना कुछ भी फैक करें हो मतलब कुछ सस्ता नशा करके बैठे हो मतलब आपने तो बोलती है कि एक्सपोर्ट है एक्सपोर्ट से तो हम कुछ और ही समझते है त ऊड़ीपाट यहीं वीडियन देखते हैं यूटीवर्स गूगल एक्सनस के सब्सक्राइब क्समेरल एक्सपोर्ट सर्वेस के लिए कि आपको जो पेमेंट वो किस में आना चाहिए ने आपको पैसा जो है तो इसको एक्सपोर्ट आप सर्विस माना जाएगा और मैं आपको बता दूँँ गूगल एक्सेंस के लिए जो पैसा आता है वो डॉलर्स में आता है तो यानि आपके एक्सपोर्ट की सारी कंडिशन को अप्लाई हो रही है मतलब इंडियन यूट्यूबर्स कैरी मिनाटी जो सर्विस देरा यूट्यूब को और अगर वो गूगल एक्सेंस का एड लगाता ह है और उस एक्सेंस के पतले गूगल एक्सेंस कंपण है जो शिंगापरा एटी परिपकी को तो वह एक्स्पोर्ट ऑफ्स माना जाएगागा एक्सपोर्ट ओव सर्विसं जोब रहे हैं उस पर हमें कुछ न कुछ टेक्स पेनेफिट कुछ टेक्स एक्सम्शन जरूर मिलें कि वह भी समझते हैं कैसे ठीक है अब देखे एक्सपोर्ट के केसे में हमाई पास दो ऑप्शन होते हैं या तो हम विद पेमेंट ऑफ आई-ई-जी-एस-ट पेमेंट करते ह तो हमें क्या होगा जो हमने जीए-स-ट पेकर उसका रिफर्ण मिल जाएगा ठीक है और हमारा जो भी आई-टी-स वगेरा हमारे जैसे हम जो भी प्रोड़क्ट खरीद रहे हैं या कुछ और प्रोड़क्स खरीद रहे हैं उस पर हम आई-टी-स भी मिल जाएगा अपने बि सब्सक्राइब करना चाते हैं इसलिए लगेगा क्योंकि इंटर स्टेट सप्लाई है सारी एक्सपोर्ट ऑफ सर्वेसे जो है वह इंटर स्टेट सप्लाई मानी जाती है इसके लिए उस पर क्या लगेगा आई-जी-स-ट लगेगा राइट चलिए अब बात आती है जी-स- लेकिन अगर आप पर्मनेंट ट्रांसफर कर रहे हों किसी इंट्लेक्शल प्रपर्टी का राइट जो की टेक्नलोजी सौफ्वेर से रिलेटेड है उस पर जी-स-ट का रेट है 18 और नॉर्मल एडवर्टाइजमेंट और डिजीटल मीडिया पर भी जी-स-ट का रेट है अगर डारेक्ट एंगेजमेंट मिल रही है यूट्यूबर्स को डारेक्ट लीव वह अपनी वीडियो के अंदर किसी एक प्रोडट का एडवर्टाइलमेंट कर रहे हैं तो वह एक डारेक्ट एडवर्टीमेंट सर्विस है जिस पर जी-स-टी-स-ट के दर से लगना और उन्होंने कोई नहीं दिया उन्होंने जिस्ट क्या दिया एक वीडियो तिया एक वीडियो के ओपर राइक दिया है उस केस में उन पे जो जी-स-ट का रेट है वो 12 परसेंट लगना चाहिए ना कि 18 परसेंट इन माई ओपीनियन तो अगर आपको डारेक्ट एडवर्ट परसेंट नहीं है मतलब कहने का है इंडिया की कोई कंपनी है वह आशी चिंचलानी के पास जाती है या कैरी मिनाटी के पास जाती है कि मेरे इस प्रोड़क्त की या मेरी इस एप्लिकेशन की आप प्रमोशन कर दीजिए वर एक्जामपल अभी सुन्दे में आया कि टिक-क क टिक-क कंपनी है वह टिक-कंपनी के पास जाती है और कहती है या इस प्रटिकुलर एप्लिकेशन का प्रोशन कर दिघिए तो उस केस में लोकेशन ऑफ्प्लायर क्या है इंढिया के पास नटी ऑप इंडिया कोई बी इंडियन या रिजिस्टर्ड होगी तर पर दीमणारि क्योंकि online access or travel service में location of recipient क्या होती है place of supply location of recipient क्या है इंडिया तो उस case में export of service नहीं माना जाएगा अब export of service नहीं माना जाएगा तो उस case में आपके पास कोई दो option available नहीं है आपको अपनी outward taxable supply पर अपना GST pay करना पड़ेगा और जो भी purchases item है या input services उस पर अपना input tax credit ले सकते हैं उसमें कोई भी दिक्कर नहीं है और फिर आपको अपनी accordingly GSTR1 GSTR3 भी अपनी returns जो भी है वो बरनी पड़ेगी क्या registration लेना पड़ेगा या नहीं तो answer is yes GST applicable होता है उन्हें invoice पी generate करना चाहिए as a healthy practice उन्हें invoice generate करना चाहिए Google कभी इंवाइस नहीं मागेगा क्योंकि Google के agreement में लिखा होता है कि जो भी वो पिमेंट दे रहा है वो inclusive of all taxes वगेरा है तो कभी आप सर्वेन्यू अपना invoice शाहिद नहीं प्रेक्टिस को कि आपको अपको अपनी GSTR 1 भरनी है आपको अपनी 3 भी भरनी है तो in that case as a healthy practice as a compliance of law आपको अपना invoice generate करना चाहिए तो कुछ लोग कह रहें कि सर मतलब क्या ही वह लोग कहरी मिनार्टी और यह आशी चंचलानी अपना invoice बनाते अपना मतलब करने GSTR रिटरन बरते हैं आंसर इस यह लोग भरते होंगे इन्हें बरनी चाहिए लोके अक्वाइड रिटर्न subject to their total gross total income from this business is exceed 20 लैक्स उपीस उनकी जो supply of service से जो हो रही है वह 20 लैक्स एक्सीड कर रहे है तो उन्हें बरना होगा और जैसा मैं समस्ता उनकी एक्सीड करती होगी चलिए अब पाताती है क्या income tax भी अपलीगेबल है अब अब नहीं हजम हो रहा है मतलब क्या इंकम होती है यह भी हजम कर लिया अब आपने इंकम टेक्स भी लगा दिया जी हां इंकम है तो इंकम टेक्स पे करना पड़ेगा अब जवाल उठता है कौन से हैड में पे करना होगा तो देखिए अगर यूट्यूबर्स है जिसका तो उसकेस में उन पे जो लगेगा प्रकिया वा ड़िद्क्क Tamam सकते हैं और एक चीज़ और अगर यूट्यूबर्स चाहें अगर वो अपनी इंकम बिजनेस दिखाते हैं तो वो इसको प्रोफेशनल ट्रेजम्टिव टेक्सेशन में भी लेके जा सकते हैं फॉर्टिफोर एडी का बेनेफिट भी ले सकते हैं इसमें कोई दिकत नहीं है कोई दिकत नहीं है कैसे वो थोड़ा से रिवेन्यू कमाते हैं कैसे उनकी टेक्सब्लीटी होती है यह मैंने इस वीडियो में समझा नहीं कोशिश करी आपको समझ आया होगा प्लस एक छोटा सा मैसेज में अपने स्टुडेंट्स को देना चाहता हूं रिसेंट्ली अभी आइसे के प्रेसिटेंट्स ने कंफर्म किया है कि सारे स्टुडेंट्स वह अपनी पढ़ाई पर ध्यान दें पेपर होंगे एक्जाम्स होंगे देखें कंट्री में कोविट-19 की वज़े से क्या सिचुएशन रहन प्रेसिट्टेंट्स को बहुत ही एक्जाम और हमें एक्जाम देने है क्योंकि अगर थोड़ पॉसिबिलिटी होई एक्जाम कंड़क्ट होने की तो एक्जाम डेफिनीट्ली कंड़क्ट होंगे so thank you all from my side please like share and subscribe the channel if you like the video thank you